शारुख खान को बीच में छोड़नी पड़ सकती है फिल्म पठान की शूटिंग सल्मान खान बने वजह एक ही सब्जेक्ट पर बन रही दो अलग फिल्म है वजह या किसी और कारण से S.R.K. ने रोकी शूटिंग सल्मान खान ने कुछ समय पहले ही अपनी फिल्म टाइगर थी के शूट की तयारी शुरू की है बताय जा रहा है कि शारुख खान की पठान और सल्मान की टाइगर थी दोनों ही जासो सी थ्रिलर है और दोनों ही फिल्मों के स्टूडियों ने क्रॉसओर प्लांड किया है, जहां सल्मान पहले ही पठान के लिए अपना कैमियोश शूट कर चुके है, वही किंखान को अभी करना है। दरसल शारुक मुंबई के जिस स्टूडियो में पठान की शूटिंग कर रहे हैं, उसी में सलमान और कैड भी शूट करने जा रहे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो दोनों सूपर स्टार्स मिड ऑगस्ट तक स्टूडियो में शूटिंग करेंगे और फिर अपनी अपनी इंटरनाशनल लोकेशन के लिए रवाना होंगे। वहीं अब खबर आई है कि शारुक ने सलमान की वजह से पठान की शूटिंग बीच में ही रोक दी है। दमदार रोल में दिखेंगे। फैन्स अपने चहेते सितारों की फिल्मों का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं। बता दे कि सलमान खान ने पहले ही पठान में अपने कैमियो की शूटिंग पूरी कर ली थी। इसके पहले भी सलमान और शारुक एक दूसरे के फिल्मों में कैमियो रोल करते रही हैं। जिससे इनके फिल्मों को लेकर बज और भी जादा बढ़ जाता है। जिससे बॉक्स ओफिस कलेक्शन में भी फाइदा होता है क्योंकि दोनों की ही जबर्दस्ट फैन फॉलोविंग है और जब दोनों के फैन्स एक साथ किसे फिल्म को देखने जाएंगे तो बॉक्स ओफिस पर धमाल तो होना तै माना जाता है। फिल्हाल शारुक की फिल्म पठान के सेट से शारुक दिपिका और जॉन के पिक्स और विडियोज वाइरल हो रहे हैं। कॉमेंट बॉक्स में और बॉलिवुड से जुड़ी हर खबर से अपडेटेड रहने के लिए लाइक, शेर एंड सब्सक्राइब करिए बॉलिवुड नाओ।